तो जी हाँ, MP BOARD में भाई साहब जब से एग्जाम चालू थे तब से हमें आए हाय हाय पेपर लीक के मामले भाई इतने ही सुनने को मिल रहे थे जिनकी कोई हद नहीं थी। गवर्नमेंट को बता बता के भाई बच्चे परेशान, पेपर वाले परेशान, मीडिया परेशान, लेकिन मामा भाई साहब चुनाव के चक्कर में शायद फॉर्म में नहीं आ रहे थे। लेकिन बीते कुछ दिनों के बाद में हमारे जो मामा जी है उनकी गवर्नमेंट है, हमारा MP BOARD है भाई साहब इस टाइम पे थोड़ा फॉर्म पे चल रहा है। लेकिन चल भी कब रहा है ये सोचने वाली बात है कि भाई जब तुम्हारे एग्जाम एक या दो बचे हैं तब जाके यहाँ पे एक नहीं नौ नौ आदेश भाई पेपर लीक को लेकर यहाँ पे गवर्नमेंट ने कर दी है। जिस बच्चों को ये सब चीजें पता चल गई है बहुत ज्यादा टेंशन में थे कि यार गवर्नमेंट अब हरकत में आ चुकी है, पेपर लीक को एक्सेप्ट कर ली है, तो भाई हमारा क्या होगा। तो आज की इस वीडियो में यार वही जानेंगे क्या गवर्नमेंट ने यहाँ पे फैसले लिए हैं और क्या तुम्हारा बुरा हो सकता है, भला हो सकता है, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तो भाई वीडियो का एंड तक जरूर देखना एंड अगर चैनल पे नए हो तो आपको तो पता है क्या करना है, रीति रिवाज के अनुसार सब्सक्राइब कर लो ऐसी MP BOARD से जुड़ी हर एक खबर पाने के लिए। सबसे पहले हम न्यूज पढ़ते हैं और फिर पढ़ेंगे नोटिस जो ऑफिशियली तरीके से पेपर लीक के लिए यहाँ पे गवर्नमेंट ने की है। तो हम ये देखने के लिए भाई एक जो है अभी यहाँ पे पेपर की कटिंग को उठा लेते हैं और उसी से पढ़ के समझने की कोशिश करते हैं। तो <clears throat> ये मेरे पास में आज की पेपर की कटिंग है जहां पे लिखा है 10वीं 12वीं बोर्ड परीक्षा पेपर लीक मामले में 9 केंद्र अध्यक्षों को हटाया गया, नए केंद्र अध्यक्ष को किए गए नियुक्त। जांच कमेटी की रिपोर्ट के बाद लोक शिक्षण संचालनालय ने की कार्रवाई। पहले ही यहाँ पे अब नेक्स्ट हम पढ़ लेते हैं क्या लिखा है। हाल ही में माध्यमिक शिक्षा मंडल की बोर्ड परीक्षाओं के पेपर लीक मामले में जांच कमेटी की रिपोर्टिंग के बाद लोक शिक्षण संचालनालय ने करीब 9 बोर्ड परीक्षा केंद्रों के अध्यक्षों को लापरवाही पाए जाने पर उन्हें तत्काल प्रभाव से हटा दिया है। उनके स्थान पर नए केंद्राध्यक्ष एवं सहायक केंद्राध्यक्षों की नियुक्ति की गई है। डीपीआई आयुक्त विभाग अभय वर्मा द्वारा जारी आदेश के अनुसार विगत 16 मार्च को माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा जारी पत्र के बाद डीपीआई ने निर्णय लिया है। आदेश में कहा है कि माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा आयोजित परीक्षाएं वर्ष 2023 के लिए केंद्र अध्यक्षों की नव नियुक्ति की गई है। निलंबित केंद्र अध्यक्षों को हुकुमचंद्र लिचोरिया प्रचार शासकीय हाई स्कूल सिंगोरा जिला ग्वालियर निलंबित किया गया है। और यहाँ पे बहुत सारे स्कूलों के जो नौ आपके कर्मचारी थे भाई साहब, इन लोगों ने थोड़ी सी लापरवाही यहाँ पे की थी, जिनको इस बार यहाँ पे एक्शन भाई टारगेट में रडार में मामा के आ चुके हैं। मैं वो नोटिस भी तुम्हें बता देता हूँ, ये दिनांक 16/3/2023 का ऑफिशियल नोटिस है, माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश के द्वारा जारी किया गया है। और यहाँ पे भाई क्या लिखा है पहले हम वो पढ़ लेते, थोड़ा इंटरेस्टिंग सा ये पढ़ने के लिए। विषय मंडल परीक्षाएं वर्ष 2023 में कार्य में आ, किए गए घोर लापरवाही बरतने, बरतने के कारण कार्यवाही विषयक माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा आयोजित परीक्षाएं वर्ष 2023 के लिए जिला कलेक्टर की अध्यक्षता में गठित समिति द्वारा प्रस्तावित परीक्षा केंद्रों को मंडल द्वारा यथारूप मान्य किया गया है। मंडल द्वारा जारी निर्देशों के अनुक्रम में जिला द्वारा उक्त परीक्षा केंद्रों पर केंद्राध्यक्ष एवं सहायक केंद्र अध्यक्षों की नियुक्ति की गई है। मंडल परीक्षाएं दिनांक 1 मार्च 2023।
से प्रारंभ हो चुकी थी तथा परीक्षा संचालन हेतु नियुक्ति निम्न केंद्र अध्यक्षों एवं सहायक केंद्र अध्यक्षों द्वारा परीक्षा की विश्वसनीयता को बनाए रखने में घोर लापरवाही की जाना प्रकट होती है। इस संबंध में विस्तृत जांच की जा रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो केंद्र क्रमांक कौन कौन से थे। भाई साहब इनके द्वारा जो है घोर घोर अनर्थ किया गया है MP BOARD के लिए। वैसे गरीबों का बोर्ड MP BOARD, और भाई उसी में अगर ये सब चीजें कर दे तो ये तो सच में कहने वाली बात है कि भाई घोर अनर्थ है, ये घोर, एकदम घोर वाला अनर्थ किया इन लोगों ने। तो ये कुछ नोटिस है और एक नहीं भाई, सब में सेम ही सेम है, बस वहां पे जो है स्कूलों के नाम थोड़े से चेंज कर दिए गए हैं और इन्हें भगा दिया गया स्कूलों से। तो ये गवर्नमेंट ने एक कड़क सा फैसला लिया है आपके पेपर लीक को लेकर। अब हम जानते हैं कि भाई गवर्नमेंट आगे क्या प्लान कर सकती है। रुको पहले फुल स्क्रीन करने दो, तब मजा आएगा बात करने में, ठीक है। तो यहाँ पे जो है अब तुम्हें लग रहा होगा, काफी बच्चों को लग रहा होगा कि भाई साहब यहाँ पे जो है बोर्ड ने इतने संगीन अपराध को इतने लेट ली है। पहली बात तो भाई जिनको पेपर मिलना था, जिनको पेपर देना था, उनने तो पहले पहले ही मजे लूट लिए हैं। अब गवर्नमेंट करके भी क्या कर सकती है। और सेकंड चीज तो मुझे अच्छे से पता है, गवर्नमेंट करने को कुछ भी कर ले भाई साहब, ये आदेश जारी कर दे, निलंबित कर दे, पेपर बचे हैं एक दो ठो, ठीक है, इनमें रिस्क ही क्या है। अब अब इसमें कर के भी क्या सकते हैं, ये जब तक के चेंज करेंगे तब तक आपका कल परसों में केमिस्ट्री का पेपर हो जाएगा, सब कुछ हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएंगे पेपर। तो भाई जिनने मजे मारने थे तो मार लिए, अब बचे कौन, जिनने मेहनत किया था उनका तो नुकसान वैसे भी होगा। और मुझे पता है कि अगर सब पेपर तुम्हारे लीक हुए हैं, सब हुए हैं, तो भी तुम इस बार भाई साहब परीक्षा डबल से नहीं लोगे। क्यों? क्योंकि मुझे उसका रीजन पता है, वो है चुनाव। वैसे भी तुम्हारी छवि वैसे भी बहुत ज्यादा इस मामले में खराब हो चुकी है। तो अब देखना ये इंटरेस्टिंग होगा कि आने वाले समय में ये गवर्नमेंट क्या फैसला लेती है। लेकिन ये इस टाइम की तो अच्छी एक न्यूज़ समझ सकते हो कि चलो एक दो पेपर में तो कम से कम सख्ती देखने को मिलेगी। बट अगर ये काम स्टार्टिंग से जब हम लोग बता रहे थे, सब लोग वीडियो बना रहे थे, सब खबरें पहुंच रही थी, शायद उस टाइम तक अगर एक्शन में गवर्नमेंट आ जाती तो इस ये सिचुएशन कभी क्रिएट नहीं होती थी। बट फिलहाल अभी तो कोई टेंशन नहीं है, अभी सिर्फ ये आदेश जारी हुआ है कि उन्हें निकाला गया है, तुम्हारी परीक्षाओं को लेकर कोई ऐसा आदेश जारी नहीं हुआ है। और बेफिक्र रहो, डबल परीक्षाएं नहीं होंगी, और अगर होती भी हैं तो ये अच्छी बात है एक नज़र से, लेकिन भाई फिर तुम्हें डबल मेहनत भी करनी पड़ सकती है। फिलहाल के लिए सिर्फ इतना था, इससे रिगार्डिंग कोई और न्यूज़ चाहिए कमेंट कर देना, नेक्स्ट वीडियो उसके ऊपर टॉपिक बनाने की कोशिश करेंगे। फिलहाल के सिर्फ इतना था, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।